नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Image Rotation ऑप्शन के बारे में। ये एक आसान सा ऑप्शन है और बहुत हेल्पफुल भी। तो चलिए इसे प्रैक्टिकली करके देखते हैं। इस इमेज को रोटेट करने के लिए एप्लीकेशन बार में इमेज में जाएंगे और यहाँ पे Image Rotation में 180 डिग्री ऑप्शन है। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते ही इमेज 180 डिग्री पे रोटेट हो जाएगी इस तरह से। इसे अंडू करने के लिए Ctrl+Z। अब फिर से इमेज में जाएंगे, Image Rotation और 90 डिग्री क्लॉकवाइज ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते ही इमेज घड़ी की दिशा में 90 डिग्री पे रोटेट हो जाएगी। Ctrl+Z। फिर से इमेज में जाएंगे, Image Rotation और 90 डिग्री काउंटर क्लॉकवाइज ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते ही इमेज घड़ी की दूसरी दिशा में 90 डिग्री पे रोटेट हो जाएगी। Ctrl+Z। फिर से इमेज में जाएंगे, Image Rotation और आर्बिट्रेरी। इस ऑप्शन पे क्लिक करते ही रोटेट कैनवास का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे आप स्लाइडर की मदद से एंगल को चेंज कर सकते हैं या मैन्युअली एंगल को एंटर कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ 10 डिग्री एंटर करता हूँ और क्लॉकवाइज ऑप्शन को सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक करते ही इमेज 10 डिग्री पे क्लॉकवाइज रोटेट हो जाएगी। Ctrl+Z। अब फिर से इमेज में जाएंगे, Image Rotation, आर्बिट्रेरी। अब मैं 120 डिग्री एंटर करता हूँ और काउंटर क्लॉकवाइज ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ और ओके पे क्लिक करता हूँ। इसके साथ ही इमेज घड़ी की विरुद्ध दिशा में 120 डिग्री पे रोटेट हो जाएगी। Ctrl+Z। अब फिर से एप्लीकेशन बार में इमेज में जाते हैं, Image Rotation और flip canvas horizontal. Flip canvas horizontal option को सिलेक्ट करते ही इमेज हॉरिजॉन्टली फ्लिप हो जाएगी इस तरह से। Ctrl+Z। अब फिर से इमेज में जाएंगे, Image Rotation और फ्लिप कैनवास वर्टिकल। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते ही इमेज वर्टिकली फ्लिप हो जाएगी। Ctrl+Z। अब इस इमेज को ड्रैग करके दूसरी इमेज पे ड्रॉप करते हैं और इसे रिपोजिशन करते हैं। शो ट्रांसफॉर्म कंट्रोल्स को अनटिक कर देते हैं। अब अगर हम Image Rotation में जाके इस इमेज को रोटेट करने की ट्राई करेंगे तो ये दोनों इमेज एक साथ रोटेट हो जाएगी।
अब अगर हमें सिर्फ इस एक इमेज को ही रोटेट करना है तो फ्री ट्रांसफॉर्म की मदद लेनी होगी, यानी कि Ctrl+T। इसके साथ ही यहाँ पे कॉर्नर से आप इस इमेज को रोटेट कर सकते हैं इस तरह से। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।